बीमारियों के इलाज में होने वाले एक खर्च का बड़ा हिस्सा दवाईयों का होता है हमारी टीम की एक सदस्या ने आम तोर पर काम आने वाली कुछ दवाईयों का एक प्रिस्क्रिप्शन डॉक्टर से लिया फिर उन्होंने ये दवाईयां बाजार में एक केमिस्ट की दुकान से खरी दी और यही दवाईयां उन्होंने जेनरिक मेडिसिन्स की दुकान से भी ली दवाईयों की कीमत में जमीन आस्मान का फर्ट दिखाई दिया राजस्तान में कम कीमत में मिलने वाली इन जेनरिक दवाईयों की शुरुवात की चित्तोर के पूर्फ कलेक्टर दॉक्टर समिट शर्माने कर दुकान में जब गई तो उनको कम में मिली तीन सो में मिली यह कैसे मुमकिन है ठीक इसी समय प्रतिक्षन प्रतिपल एक ट्रेजडी हमारे चारों और खट रही है अर्थक्वेक किया कि सुनामी की बात करें उसमें जितने लोगों की जाने एक दिन में जाती है उससे ज़्यादा जाने प्रते दिन इस ट्रेजडी की वेसे जाती है वो क्या ट्रेजिडी है? वो ट्रेजिडी यह है साब कि जो दवाईयों की वास्विक कीमत है वो तो बहुत ही कम है पर जो दवाईयां हम जब अजार से खरीद के लाते हैं तो हमें वो पांच गुना, दस गुना, बीस गुना कई वार तो पचास कुना से भी ज़्यादा दामों पे हम उसको खरीदते हैं जैसे हम भारत में अगर देखें कि चालीस करोर से ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो अपने लिए दो वक्त की रोटी नहीं जुटा पाते तो क्या वो तो दवा को खरीद सकते हैं? बहुत सारे लोगों को इस वज़े से दवाई नहीं मिलते हैं डवल एचो कहता है कि स्वतनता के 65 वर्ष परश्चात आज भी 65 परसेंट आफ दे इंडियन पोपलेशन लेक्स रेगुलर एक्सेस तो इसेंशल मेडिसन्स जो मेन मेन दवाई हैं जो आवशक दवाईयां हैं वो उन तक नहीं पहुच पाती रखम के वज़े से मुझे बताइए कि यह जो जेनरिक मेडिसन जो हम कहते हैं अब यह अग्रेजी का शपद है इसको हिंदी में कैसे संजाएं मैं आपको बहुत सरल भाशा में बताता हूं तो यह जेनरिक नाम जो दवा का जो मुल सॉल्ट है जो इसके अंदर जो दवा है उसका नाम है चैमिकल नाम है अब जैसे और उधारन अगर सरल करके बताएं इसको तो जैसे यह लड़की दूबली पतली से नजर आती है तो मैं अगर डॉक्टर हूँ तो मैं इसको यह कहूँ एक गलास दूद सुबह एक गलास शाम को पिया करा पर चिकत्सा के व्यवसाय में दुरभाग्य से हमारे देश में ऐसा नहीं हो रहा हम यह नहीं कहते कि आप भाश का दूद लेके आई हम कहते हैं कि वो रामो की पर जाती है वो कहता है पांसो रुपे लेटर है लेना है कि नहीं लेना तो जो 30 रुपे की चीज़ है वो 500 रुपे में मिलती है तो अगर मैं डाइबीड़ी की दवा ले रहा हूं और अगर मैं ब्रेंडिड दवा लेता हूं तो मुझे कितने की पड़ेगी जैसे एक 117 र और जोनों गोलियों में कोई फरक नहीं किसी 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 का प्रतिशत समान क्योंकि इसके उत्पादन लागाती इतनी है उसका मैनिफेक्चरिंग, पैकेजिंग, ट्रांस्पोर्ट, डिटेल मार्जिंग, जो हैं, जो हमारे जाते हैं, उस सब मिला करके, उतने की ही पड़ती है कुछ cancer के मैं आपको धार नदूँगा, उसमें एक ही दवा जो blood cancer के काम में आती है, बजार में 7,000,000 रूपे का एक पेकेज़ का मिलता है, 4,000,000? 7,000,000 का एक पेकेज़ जो एक महिने चलता है. और जन्रिक में? वही दवा जेनरिक में अलग-अलग companies जो बनाती हैं एक 10,200 में बेशती है, एक 8,800 में बेशती है और एक 6,500 में बेशती है मतलब ये आपका ये कहना है कि आपके ये प्रयास से इतने कम में राजस्थान में पबलिक को अवाम को ये दवाएं पहुचा रहे हैं आप इस वक्त क्या बात है मेरा ये सवाल है कि डॉक्टर्स जो हैं वो हमारे परची पर जेनरिक नाम क्यों नहीं लिख के देते क्यों लिखते हैं वो ब्रैंडिक जाने नहीं देंगे भार फिर नहीं नहीं सब जाने देंगे जब एक नया नहीं मेडिकल प्रैक्टिशनर जब प्रैक्टिस शुरू करता है तो उसके पास जो कंपनी के जो medical representatives होते हैं sales बढ़ाने का उनका काम होता है sales agent होता है basically फिरो कहते हैं कि अब हमारी जो दवा है यही लिखना यह बहुत बहुत बहुतर दवा है इससे मरीज ठीक होगा और उनको doctors को लिखने के लिए उनको pressurize किया जाता है उनको tempt किया जाता है यह एक में बहुत बढ़ा कारण है जो दवा की कीमत को उसकी वास्तफिक कीमत से पांच, दस गुना, बीस गुना तक बढ़ा देता है यह बहुत बढ़ा कारण है क्योंकि हमारे पस जब हम टेंडर करते हैं तो बहुत सरे कंपनी वाले आते हैं आपने जब यह शुरू किया तो आपको कोई रिजिस्टेंस फेस करना पड़ा राजस्थान में? देखिए जो प्रयास हम कर रहे हैं यह बेसिकली धारा के विपरित बहने का एक प्रयास है काफी थ्रेट्स भी है क्योंकि इसमें माफियाज भी हैं ड्रग माफियाज जो अपरेट करते हैं और हम हमेशाए बात कहते हैं कि हम सौ साल से भी पुरानी शोषन की विवस्ता को अपने जेब से पैसे निकाल के मरीज का राज कराते हैं जैसे डॉक्टर्स आज भी है बिल्कुल सही तो मैं इनको एक उधारन भी बताता हूं कि कैसे हमारे जो काम वाली थी उसका बच्चा था चोटा इंसिडेंटली हम को इससमें चुटी मनाने कोई बाहर गए जब हम लॉट के आए दस बारा दिन बाद तो लक्षमी के साथ उसका चोटा जो बेटा था राजू वो भी उसके साथ आता था जब और मेरे बच्चों के साथ खेलता था तो लक्षमी अकेली है राजू नहीं आया तो हमने पूछा कि क्या हुआ तो उसने जब बात बताई कि साथ वो उसको आप गए थे उल्टी दस्त हो गया था उल्टी दस्त की बिमारी के लिए जब दवा लेने गई तो कैमिस्ट ने उसको कहा कि इसके तो चार सो रुपे लगेंगे तो उसने जब खूब मांगा मेरे पास चार सो रुपे मुझे नहीं थे और मेरा बच्चा कोई उसको दस्तातरे वो खतम हो गया और मैं आपको कहना चाहता हूं कि वह जब दवा लिखी थी कि वास्ताव कीमर डेढ़ दो रुपे ही है तो वह बच्ची की जान बच सकती थी पैसट वर्ष के बाद भी अगर कोई बच्चा उल्टी दस्ते मर जाए तो मैंनी समझता इससे शर्मनाक बात को हम लोगों के लिए हो सकती है और सबसेट बात किसे आसानी से बदला जा सकता है हमें सबको एक समनवेत एक संगठित प्रयास करने की ज़रत है यह तो कुछ भी नहीं है कोई नई फैक्टरी खोली नहीं कोई नई दवानी नहीं यह जाना नहीं यह ज